जो कहानी मैं आज आपको सुनाने जा रही हूँ, वो है जादुई लहंगा और सैंडल के घर के बारे में। तो चलो शुरू करते हैं इस कहानी को।
दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे प्रेस कर लें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
रागनी एक अनाथ लड़की थी। इसने कभी अपने माता-पिता को नहीं देखा था, क्योंकि इसके माता-पिता रागनी के बचपन में ही इसे कचरे के ढेर पर छोड़कर चले गए थे और किसी भले इंसान ने कुछ समय तक तो रागनी का पालन पोषण बहुत अच्छे से किया, परंतु एक दिन वो भी रागनी को कचरे के ढेर पर छोड़कर चला जाता है। इसी तरह फिर से कोई भला इंसान रागनी को इस कचरे के ढेर से लेकर चला जाता है, परंतु जैसे ही रागनी आठ वर्ष की होती है तो वो इंसान भी रागनी को कचरे के ढेर पर छोड़कर वापस चला जाता है। इस तरह रागनी अब कचरा चुनती और खुद ही अपना पालन पोषण करती थी और वो इसी शहर में एक छोटी सी झोपड़ी बनाकर रहने लगती है। परंतु रागनी बहुत ही सुंदर मन की थी। वो कचरा चुनकर जो भी कमाती, इसमें से कुछ पैसा गरीब लोगों को भी दे दिया करती थी। इसी तरह एक दिन रागनी को शहर के एक लहंगा बुटीक में साफ सफाई का काम मिल जाता है, जिसे वो पूरे मन लगाकर करती है। बुटीक की मालकन रागनी के काम से बहुत ज़्यादा खुश थी और जब रागनी की मालकन को ये बात मालूम हुई कि रागनी अपने पैसों में से गरीब लोगों की मदद भी करती है, तो वो रागनी की तनख्वाह और भी ज़्यादा बढ़ा देती है। इसी तरह रागनी जिस लहंगा बुटीक में काम किया करती थी, वहाँ से एक परी भी गुजरा करती थी, जो रागनी को इतना मेहनत करते देखकर बहुत खुश होती थी। रागनी की मालकन मालती की एक दोस्त उर्मिला भी थी। एक दिन उर्मिला अपनी दोस्त मालती से कहती है, तुम इस लड़की पर इतना विश्वास कैसे कर सकती हो? हो सकता है ये तुम्हारे पीछे से तुम्हारे लहंगे उठाकर चोरी छुपे बेच देती हो या अपनी झोपड़ी में ले जाती हो, और तुम्हें तो इसकी झोपड़ी के बारे में कुछ पता भी नहीं है कि वो कहाँ है।
इस तरह मालती अपनी दोस्त उर्मिला की बातों में आकर रागनी को काम से निकाल देती है और रागनी दोबारा से बेरोजगार हो जाती है। इस तरह एक दिन वो परी इस लहंगा बुटीक के सामने से गुजर रही होती है, परंतु इसे रागनी वहां पर कहीं दिखाई नहीं देती।
इसी तरह दिन बीतने लगते हैं, परंतु इस परी को रागनी नहीं दिखाई देती, जिस कारण परी बहुत चिंतित होने लगती है और वो अपने जादू के कारण रागनी की झोपड़ी का पता लगा लेती है और वो इस झोपड़ी में जाकर देखती है कि रागनी कुछ ना खाने के कारण अपनी झोपड़ी में बेहोश पड़ी है। तभी परी अपने जादू से वहाँ पर पानी और कुछ खाने का सामान प्रकट कर लेती है और इसे रागनी को खिलाती है। रागनी परी को देखकर बहुत हैरान होती है और फिर परी रागनी से इसके बारे में सब कुछ पूछने लगती है। तुम्हारे माता पिता कहाँ हैं और तुम अकेले यहाँ किसके साथ रहती हो? मेरे माता पिता मेरे बचपन में ही मुझे कचरे के ढेर पर छोड़कर चले गए थे। मैं नहीं जानती वो कहाँ हैं। तभी वो परी अपनी जादू की छड़ी को घुमाती है और अपनी आंखें बंद करके दोबारा खोल लेती है और वो रागनी से कहती है, रागनी तुम्हारे माता पिता जल्द ही तुम्हारे पास आएंगे और इन्हें अपनी गलती का पछतावा भी होगा, परंतु तुम ये बात सोच रही होगी कि मैं यहाँ कैसे आई। मैं लहंगा बुटीक के बाहर से गुजरा करती थी और तुम्हारी साफ सफाई देखकर बहुत खुश होती थी, परंतु तुम्हारे जाते ही वो लहंगा बुटीक तो जैसे शमशान घाट बन गया। और फिर रागनी इस परी को सब कुछ बताने लगती है कि कैसे मालती ने अपनी दोस्त उर्मिला की बातों में आकर इसे जॉब से निकाल दिया था। इसी तरह परी अपनी जादू की छड़ी को घुमाती है और रागनी की वो टूटी फूटी झोंपड़ी एक बहुत बड़े सैंडल के घर में बदल जाती है, जो कि बहुत ही आलीशान होता है। और परी रागनी को एक जादुई लहंगा भी देती है और कहती है, ये लहंगा तुम्हारे मुश्किल समय में तुम्हारी सहायता करेगा। तुम्हें किसी भी चीज की जरूरत हो तो तुम इस लहंगे से मांग लेना और मेरे ख्याल से तुम्हें रहने के लिए सैंडल का घर भी काफी है। इसमें तुम अपने सिवा कई और अनाथ लोगों को भी रख सकती हो। इस तरह परी वो जादुई सैंडल का घर और जादुई लहंगा रागनी के हवाले कर कर वहां से चली जाती है। इसी तरह धीरे धीरे रागनी इस लहंगे से पैसा मांगती और गरीब लोगों की मदद किया करती। अनाथ और बेबस लोगों को अपने सैंडल के घर में रहने के लिए जगह भी दिया करती थी। इसी तरह एक दिन रागनी के माता पिता भी रागनी के इस सैंडल के घर में आते हैं, परंतु वो नहीं जानते थे कि रागनी इनकी ही बेटी है जिसे इन्होंने कचरे पर छोड़ दिया था। तभी रागनी इन दोनों पति पत्नी से पूछती है, आखिर तुम्हारे पास रहने के लिए घर क्यों नहीं है और तुमने अब तक अपना जीवन कहाँ व्यस्त किया? तभी वो पति पत्नी कहते हैं,
हमारा एक बेटा और एक बेटी थी, क्योंकि हमें बेटी पसंद नहीं थी
इसलिए हमने इस बेटी को कचरे के ढेर पर छोड़ दिया। और भगवान जाने वो लड़की आज कहाँ है। और हमने अपने बेटे को बहुत अच्छे से पढ़ाया लिखाया और इसका बहुत अच्छे से पालन पोषण किया, परंतु हमने जब इसका विवाह किया तो इसने पत्नी के कहने में आकर हमें घर से निकाल दिया।
रागनी खामोश खड़ी इनकी सारी बातें सुनती रहती है और फिर इन्हें कहती है, जिस लड़की को तुमने कचरे के ढेर पर छोड़ दिया था वो मैं ही हूँ, और आज देखो भगवान ने आपको आपके किए की सजा दे दी। आज मैं कितने बेबस और अनाथ लोगों की मदद कर रही हूँ। ये सुनकर रागनी के माता-पिता को बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी होती है और वो अपनी बेटी से माफ़ी मांगते हैं, परंतु रागनी इन्हें माफ़ कर देती है क्योंकि रागनी एक साफ दिल की लड़की थी और इन्हें अपने साथ रहने के लिए जगह भी दे देती है। इस तरह परी के जादू के कारण रागनी को रहने के लिए घर, गरीब लोगों में बांटने के लिए पैसा मिल जाता है और परी के जादू के कारण ही रागनी को इसके माता-पिता भी मिल जाते हैं। रागनी के माता-पिता अपनी खोई हुई बेटी को पाकर बहुत ज़्यादा खुश थे और रागनी भी अपने माँ-बाप को पाकर बहुत ज़्यादा खुश थी। और अब रागनी अपने माता-पिता के साथ खुशी-खुशी अपना जीवन व्यस्त करती है।
दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे प्रेस कर लें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।